नमस्कार साथियों आज हम पढ़ने वाले हैं foundation of yoga का एक topic जिसमें हम पहले ही chapter में इसको include कर चुके हैं जैसे हमने last topic में देखा कि योग का origin क्या है और योग की उत्पत्ति किस प्रकार हुई है तो हम इसकी history भी एक साथ पढ़ने वाले हैं जो कि आपको next videos में बहुत जल्दी योग क्या है योग का जो life का aim है वो क्या होता है target मूलबूथ मनलब जो last ultimate target क्या है आपका योग करने का वो क्या है वो क्या है वो aim होता है यानि आपने किस उद्देश्य को जो मूलबूथ ending उद्देश्य है कि आप lifetime उसको करते रहो लेकिन आपको last में चाहिए क्या जो end म निरोध कर लो चित्र की जो वृतियां है उनको हटा दो अब इनके हटाने से क्या होगा तदा द्रिष्ट शुरूप एवस्तानम यह आपको समझना बहुत जरूरी है यह थोड़े मूलभू चीजें है गूड रहस्य हमाई बाते हैं जो ऐसे सीधे सीधे सिंपल बातों में मै इसको ब्रह्म माना यहां पर कि यह परमात्मा है तो इस परमात्मा के उर्जा सुरूप यह यहां पर इसके ध्यान मगन है तो अब इनका दोनों का सुरूप का एकाकार हो रहा है तो यह क्या है इनके जीवन का उद्देशे था कि मैं जीवन में उद्देशे को एकाकार तो यहां पर हमें इतना उद्धश रखना है कि दाइम ओफ योगा अल्टिमेट क्या है वह अपने स्वरूप में अवस्तित होना समाध्य तक पहुंचना यही है कि आपको समाध्य तक पहुँचना है अब समाधि को पहुंचने के लिए आपको विभिन्द प्रकार की योगी क्रियाई करनी पड़ेगी आपको आसन लगाने पड़ेंगी प्रनयाम को साधना पड़ेगा ध्यान करना पड़ेगा और फिर अंततोगत्व आपको समाधि मिलेगी अब इसमें एक कि बात करती है यह सर्जी की बात करते लेकिन जैसे से अलग अलग निकल किरते हमें क्या क्या और राजयों की प्राप्ति से मौक्स को प्राप्त करना ये क्या है एम ओफ योगा है अब राज्योग क्या है राज्योग को हम सीधा सीधा क्या है कर सकते हैं कि ये ध्यान है एक ध्यान का मार्ग है वैसे राज्योग बहुत विस्तृत है अलग जो हम राज्योग के मातर सोचते हैं कि ध्य तो यहां जो हमने बात की वो भी तो सेम ही है कोई अलग नहीं है तो यह सब चीजे क्या होगी एक ही होगी सब अब लास्ट में मैं इस चीज के कंक्लूजन को निकाल देता हूं एक ही वर्ड में केवल एम ओफ योगा है वो है हमारा समाधी तक पहुंचना इसके अलावा सब्सक्राइब जरूर करें ताक आपको योग विसाई की प्रमानिक जांकारी हर एक टोपिक पर मिलें